सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों यह दवा दो दवाओं torsemide तथा spironolactone का कॉम्बिनेशन है, जिसमें torsemide एक diuretic दवा है जिसे पेशाब संबंधित समस्याओं को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। साथ ही जो spironolactone है यह भी diuretic है, लेकिन यह potassium sparing diuretic है। इस दवा को उन दवाओं के साथ दिया जाता है जो दवाइयाँ पोटेशियम लॉस करती है। साथ ही spironolactone एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट भी है। यह दोनों दवाइयाँ ही kidney में अलग अलग जगह पर जाकर अपना कार्य करती है और शरीर से एक्स्ट्रा वाटर तथा इलेक्ट्रोलाइट को शरीर से बाहर निकालती है और पोटेशियम के लेवल को मेंटेन करती है। इस तरह से दोनों दवा मिलकर बीमारी को ठीक करने का कार्य करती है। अगर बात करें इन दोनों दवाओं की क्या क्या स्ट्रेंथ मार्केट में अवेलेबल है, किस स्ट्रेंथ में बनाया जाता है, तो ये मुख्य रूप से दो स्ट्रेंथ में बनाई जाती है, जिसमें पहली स्ट्रेंथ में torsemide 5 मिलीग्राम तथा spironolactone 50 मिलीग्राम होता है और दूसरी जो स्ट्रेंथ है उसमें torsemide 10 मिलीग्राम तथा spironolactone 50 मिलीग्राम होता है। यहाँ पे सिर्फ torsemide की स्ट्रेंथ ही चेंज हो रही है। जब भी इस टेबलेट को आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो ये अपने इस जेनरिक नाम से नहीं मिलके इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम से मिलती है। जैसा कि आप स्लाइड पे देख पा रहे हैं, इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि Dytor plus tablet, Tide plus tablet, Torgel plus tablet, Torsinex plus tablet तथा Torlactone tablet. ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है और हो सकता है इसके अलावा भी किसी अन्य नाम से आपको मेडिकल स्टोर पर मिले, क्योंकि जो दवा की ब्रांड नेम होती है डॉक्टर और एरिया के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है। जो भी आपको इजीली मिले उसे आप खरीद सकते हैं, क्योंकि जो दवा का मूल नाम रहता है, जो मूल कंपोजिशन रहता है वो torsemide तथा spironolactone ही होता है। वीडियो में आगे जान लेते हैं इस टेबलेट के कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में, वह कौन कौन व्यक्ति है जिन्हें यह दवा नहीं दी जा सकती। उसके बाद में हम जानेंगे इसकी यूजेस के बारे में, इसके साइड इफेक्ट के बारे में और इसकी डोज के बारे में। इसमें वह व्यक्ति है जिन्हें रीनल इनसफिशिएंसी नाम की बीमारी हो, मतलब kidney कार्य नहीं कर रही हो, साथ ही हिपेटिक कोमा मतलब उसके लीवर में बहुत ज़्यादा समस्या हो, कोमा की स्थिति में जाने की स्थिति में हो, साथ ही हाइपोटेंशन मतलब व्यक्ति को ब्लड प्रेशर लो रहता हो, कार्डियक एरिथमिया की बीमारी किसी व्यक्ति को हो, साथ ही कोई पेशेंट है जो एमिनोग्लाइकोसाइड जैसे कि जेंटामाइसिन, एमिकासिन का प्रयोग कर रहा हो या सेफेलोस्पोरिन एंटीबायोटिक का प्रयोग कर रहा हो। इसके अलावा पोटेशियम का लेवल उस व्यक्ति में बहुत ही ज़्यादा हो, जिसे हाइपरकैल्मिया कहते हैं, और किसी व्यक्ति को एडिसन्स डिजीज़ हो, तो इन सभी बीमारी वाले व्यक्ति को यह दवा नहीं दी जाती। साथ ही इसके अलावा भी किसी अन्य प्रकार की बीमारी आपको है तो अपने डॉक्टर को जोर से बताएं, जिससे कि प्रॉपर medicine आपको दी जा सके। वीडियो के आगे के पार्ट में जान लेते हैं इस टेबलेट के यूजेस के बारे में, किन किन बीमारियों में डॉक्टर द्वारा यह दवा दी जाती है। जैसा कि diuretic दवा का एक कॉम्बिनेशन है तो इसका मुख्यतः प्रयोग हमारे शरीर में से एक्स्ट्रा फ्लूइड को बाहर निकालने के लिए किया जाता है, जिसमें सबसे पहली बीमारी होती है ओडिमा, जिसे फ्लूइड रिटेंशन भी कहते हैं। यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें हमारे शरीर में जगह जगह पे फ्लूइड जमा हो जाता है, स्पेशली टिश्यू में तथा कैविटीज़ में। और यह जगह देखी गई है जिसमें आपके मुख्यतः पाँव, एंकल तथा आंखों के नीचे का एरिया होता है। तो इस समय यह दवा देकर पेशेंट को ठीक किया जाता है, इसका फ्लूइड रिटेंशन नॉर्मल किया जाता है। इसके अलावा जो दूसरी बीमारी है वह है नेफ्रोटिक सिंड्रोम। यह एक kidney से जुड़ी हुई समस्या है जिसमें व्यक्ति की यूरिन के थ्रू प्रोटीन शरीर से बाहर निकलने लग जाता है और इसके लक्षण है व्यक्ति की आंखों के नीचे पाँव में सूजन आने लग जाएगी, साथ ही पेट में बहुत ज़्यादा पानी बढ़ जाएगी जिससे उसका वजन भी बढ़ जाता है। तो इस स्थिति में भी यह spironolactone तथा torsemide कॉम्बिनेशन की टेबलेट मरीज को दी जाती है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर हाई रह रहा हो तो उसे भी यह दवा देकर उसका ब्लड प्रेशर नॉर्मल तक लाया जाता है। और कोई पेशेंट है जिसको कार्डियक फेल्यूर मतलब हार्ट फेल्यूर की समस्या है, उसका हार्ट अच्छी तरह से कार्य पंप नहीं कर पाता है, तो उस समय में भी यह दवा मरीज को दी जाती है जिससे कि प्रॉपर तरीके से हार्ट पर प्रेशर नहीं पड़े और अच्छी तरह से कार्य करे। और उस समय यह दवा लंबे समय तक दी जाती है। और हो सकता है दोस्तों इसके अलावा भी किसी भी अन्य kidney से रिलेटेड समस्या में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस दवा का प्रयोग लें। अब अगर बात करें इस टेबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो सबसे प्रमुख कॉमन जो साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति की मांसपेशियों में दर्द होना, ब्लड प्रेशर का कम हो जाना, डिजीनेस रहना, स्लीपीनेस लगना, थकान व्यक्ति को हो सकती है, डिहाइड्रेशन की समस्या व्यक्ति में लग सकती है, ब्लड में मैग्नीशियम, सोडियम तथा कैल्शियम का लेवल अचानक से गिर सकता है, साथ ही यूरिक एसिड ब्लड में बढ़ सकता है और मेल्स में ब्रेस्ट का एनलार्जमेंट हो सकता है। ये कुछ समस्या साइड इफेक्ट के तौर पर देखी जाती है और हो सकता है इसके अलावा भी किसी अन्य प्रकार के अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले। यदि ये हो तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिले जिससे कि फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में मरीज को ये दवा दी जाती है। वैसे तो जो दवा की डोज होती है बीमारी के अकॉर्डिंग डिसाइड की जाती है, लेकिन जो कॉमन इसकी डोज है उसमें Torsemide 5 मिलीग्राम तथा spironolactone 50 मिलीग्राम की जो टेबलेट का कॉम्बिनेशन है इनिशियल तौर पे दिया जाता है और दिन में एक बार इसको खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। और हमेशा इस टेबलेट को सुबह 10 या 11 बजे ही ले, क्योंकि अगर इसको रात में लेते हो तो पूरी रात आपको पेशाब आएगा और पूरी रात आप परेशान रहेंगे, नींद नहीं ले पाएंगे, जिससे हो सकता है आपका ब्लड प्रेशर भी राइज हो जाए। इसी कारण से इस टेबलेट को सुबह में लेते हैं। और सामान्य तौर पर यदि किसी व्यक्ति को ओडिमा की समस्या हो गई हो, हाथ पाँव में सूजन आ गई हो, तो उस समय उसे 5 दिन से लगाकर 10 दिन या 20 दिन तक दी जाती है, उसमें उसका प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। और लेकिन कोई पेशेंट जिसको हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत है, साथ ही हार्ट फेल्यूर की समस्या है, तो उन्हें अदर एडिशनल medicine के साथ में लंबे समय तक ये टेबलेट दी जाती है और कई बार इसको एसओएस ज़रूरत पड़ने पर भी दी जाती है। तो इस तरह से इस टेबलेट का डोज रहती है और सिर्फ डॉक्टर की एडवाइस पे ही इस टेबलेट को लेना होता है। ऐसा नहीं कि आपको किसी कारण से पाँव में सूजन है, आप मन से इस टेबलेट को ले लें, आपको कुछ समस्या कर सकती है। तो दोस्तों ये सामान्य से जानकारी Torsemide तथा spironolactone कॉम्बिनेशन tablet, जिसे आप dytor plus tablet के नाम से जानते हैं, इसके बारे में बताइए। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए जरूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दें और जो पास में बेल आइकन इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप मिल सके, मेरे सभी वीडियो मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.